Circular Economy को समझने से पहले समझिए कि Economy क्या होता है। देखिए, Economy एक ऐसा सिस्टम होता है जहाँ पे जो पीपल होते हैं, यानी किसी कंट्री में, किसी सोसाइटी में जो लोग होते हैं, वो अपना जीवन यापन करने के लिए जो पैसे की रिक्वायरमेंट होती है या फिर चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है, उसको अर्न करते हैं प्रोडक्शन के जरिए, कंजम्पशन के जरिए, इन्वेस्टमेंट के जरिए या फिर एक्सचेंज के जरिए। यानी कि economy is a system in which people earn their living, यानी कि earn money to satisfy their wants. उनकी जो भी वांट्स उसको सेटिस्फाई करने के लिए क्या करते हैं, अर्न देयर लिविंग, यानी कि पैसे अर्न करते हैं। कैसे अर्न करते हैं? Through the process of production, consumption, investment and exchange. Clear? तो आपको सभी को पता है कि ये जो प्रोडक्शन होता है वो रॉ मटेरियल का यूज करके होता है, और रॉ मटेरियल जो हमारे अर्थ पे, जो हमारे नेचर में रॉ मटेरियल अवेलेबल है वो क्या है, लिमिटेड है। तो उनका जो है केयरफुल मैनेजमेंट जो है रिसोर्सेज का होना जरूरी है। पहले क्या होता था, पहले हम क्या करते थे कि रॉ मटेरियल हमने जो है नेचर से लिया, उसका यूज करके हमने जो है प्रोडक्शन किया, यानी कोई प्रोडक्ट बनाया, उस प्रोडक्ट को हमने यूज किया, कंज्यूम किया और उसके बाद उठा के हम उसको फेंक देते थे। हम उसको क्या करते थे कि हम उसको फेंक देते थे, उसको रीयूज या रिसाइकिल नहीं करते थे, जिससे क्या होता था कि हमारा जो नेचुरल रिसोर्स है वो डिप्लॉय हो रहा था, जो एग्जॉस्ट हो जा रहा था, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा नेचुरल रिसोर्सेज का यूज करना पड़ रहा था, क्योंकि एक ही बार यूज किया उसके बाद फेंक दिया। तो इससे क्या होता था कि वेस्टेज ज़्यादा होता था और रॉ मटेरियल जो है ज़्यादा कंज्यूम हो जाता था, यानी कि नेचुरल रिसोर्सेज का ज़्यादा यूज होने लगा। तो इस चीज़ को रिड्यूस करने के लिए क्या हुआ, फिर नेचर पे फोकस किया जाने लगा, टेक्नोलॉजी का एडवांसमेंट हुआ और लोगों के अंदर जागरूकता उठी कि हाँ नेचर को बचाना जरूरी है, यानी कि जो हमारे पास प्रोडक्शन हो रहा है, जो हमारे पास प्रोडक्ट है, उसका हम जो मैक्सिमम यूटिलाइजेशन है वो करें। तो यहाँ पे आया Circular Economy. Circular Economy में क्या हुआ कि जो रॉ मटेरियल है उसका यूज करके हमने एक प्रोडक्ट बनाया, उस प्रोडक्ट को हमने कंज्यूम किया, कंज्यूम करने के बाद जो मैक्सिमम कंजम्पशन हो सकता है उसको हमने कंज्यूम किया, उसके बाद हम उसको वेस्ट हो गया अब हमारे लिए, उसको हम वेस्ट यानी कि उसको फेंक देने की बजाय हम क्या करते हैं, उसको रिसाइकिल करते हैं या फिर उसको किसी इनोवेटिव तरीके से रीयूज करते हैं। तो इससे क्या हुआ कि एक बार जो रॉ मटेरियल का यूज करके प्रोडक्ट बना है वो कई फेजेस में जो है उसका यूज हो रहा होता है। तो इससे क्या होता है कि वेस्टेज कम होगा और रॉ मटेरियल का कंजम्पशन क्या होगा, कम होगा। तो इसी को क्या कहते हैं, Circular Economy. पहला जो आपने देखा कि रॉ मटेरियल यूज किया, प्रोडक्शन किया, यूज किया, डिस्पोज कर दिया, फेंक दिया उसको, तो ये Linear हो गया, सिंगल लाइन में हो गया। लेकिन Circular में क्या हो गया कि राउंड राउंड होता रहता है, यानी कि एक बार रॉ मटेरियल यूज किया आपने, उसके बाद प्रोडक्शन हुआ, कंज्यूम किया, वेस्ट हुआ, उसको रिसाइकिल किया, रीयूज, रीयूज किया, फिर से जो है कोई प्रोडक्ट नया बना दिया इनोवेशन का यूज करके, फिर से कंज्यूम किया, फिर वेस्ट हुआ, फिर उस वेस्ट का यूज करके रिसाइकिल करके या टेक्नोलॉजी का यूज करके आपने कुछ नया प्रोड्यूस किया और फिर से कंज्यूम कर रहे हो। तो ये क्या है, एक साइकिल में चलता रहता है, यानी कि जो एक बार आपने रॉ मटेरियल का यूज करके कोई प्रोडक्ट बनाया है उसका मैक्सिमम यूटिलाइजेशन यहाँ पे करने की कोशिश की जाती है Circular Economy में। क्लियर? तो यहाँ पे Circular Economy को क्या हो गया, आप कैसे डिफाइन कर सकते हैं, a model of production and consumption which involves reusing, repairing, reducing, rethinking, refusing and रिसाइकलिंग, किस चीज़ को, existing material and product as long as possible. तो यहाँ पे किस पे फोकस होता है कि जो प्रोडक्ट हम बना रहे हैं, जो प्रोडक्शन और कंजम्पशन हो रहा है उसको रीयूज करें, यानी take an existing product that has become waste and use the material और part of it for another purpose. यानी कि कोई प्रोडक्ट आपने बनाया, वो प्रोडक्ट को यूज़ कर लिया, अब वो प्रोडक्ट का वेस्ट बचा तो वेस्ट का जो है उसका यूज़ करिए, जो वेस्ट आया उसका यूज़ करके कुछ नया आप जो है प्रोड्यूस करिए। जैसे कहते हैं ना बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट, आप स्कूल में करते होंगे तो कि जो वेस्ट है उसमें से कुछ अच्छा प्रोडक्ट बनाए, तो that is reuse. Repair, repair यानी कि जो प्रोडक्ट खराब हो गया है, जरूरी नहीं कि आप उसको फेंक दें, लैपटॉप हो गया, मोबाइल हो गया, खराब हो जाता है तो आप उठा के उसको फेंक नहीं देते हैं, बल्कि उसको क्या कहते हैं, रिपेयर करवाते हैं। तो इससे क्या हो गया कि अब दोबारा आप नया लैपटॉप की डिमांड नहीं करेंगे। अगर नया लैपटॉप की डिमांड करेंगे तो फिर से रॉ मटेरियल का यूज़ करके नया लैपटॉप बनाना पड़ेगा, तो रॉ मटेरियल का वहाँ से कंजम्पशन होता है। तो रिपेयर करिए, रिसाइकिल करिए। क्लियर। जो वेस्ट है, जो चीज़ें दोबारा बन सकती हैं, जैसे प्लास्टिक वगैरह क्या है, वो रिसाइकिल हो जाती हैं। रिड्यूस यानी कि जो एनर्जी और मटेरियल है उसको मिनिमाइज करिए, उसकी डिमांड को कम करिए, अपनी जो अपने जो वांट्स हैं उसको कम करिए, यानी कि आप रिड्यूस करिए चीज़ों की डिमांड को, ठीक है। रीथिंक यानी कि जो करंट वे ऑफ लाइफ है या फिर जो डिज़ाइन है प्रोडक्ट का उसको रीथिंक करिए, कुछ नया इनोवेशन, यहाँ पे बात हो रही है कि इनोवेटिव करिए, इनोवेटिव चीज़ें लाइए जिससे कि नेचुरल रिसोर्सेज का यूज़ कम हो और जो है प्रोडक्ट का जो लाइफ है वो एक्सटेंड हो, यानी कि जो एक प्रोडक्ट बन गया है उसका बार बार से यूज़ किया जा सके या फिर उसको रिपेयर करके रीयूज़ किया जा सके, रिसाइकिल किया जा सके। And last but not least refuse. Refuse means कि don't use a material और buy a product if you think you don't need it और इफ इट इज़ अनसस्टेनेबल, यानी कि ऐसे मेटेरियल का यूज़ बिल्कुल मत करिए जो आपको लगता है कि हाँ इसको दोबारा से प्रोड्यूस नहीं किया जा सकता है या फिर आपको लगता है कि इसकी आपको जरूरत नहीं है, तो रिफ्यूज़ करिए, आप मत मांगिए। जब मांगेंगे नहीं तो नेचुरल रिसोर्स का यूज़ करके उसको प्रोड्यूस नहीं किया जाएगा। क्लियर। तो Circular Economy यही चीज़ हो गया कि a model of production and consumption which involves reusing, repairing, reducing, rethinking, refusing, recycling existing material and product as long as possible. तो यहाँ पे मैक्सिमम से मैक्सिमम यूटिलाइजेशन पे बात की जा रही है, यानी कि वेस्ट को रिड्यूस करने की बात की जा रही है। तो Circular Economy जो टर्म है इसको क्वाइंट किया था पियर्स एंड टर्नर ने 1989 में ही। तो Circular Economy सर्कुलर क्यों है? क्योंकि यहाँ पे जो वेस्ट होता है उसको रीयूज किया जा रहा है, उसको रिसाइकिल किया जा रहा है, ना कि उसको फेंक दिया जाता है। क्लियर। तो Circular Economy में आप यहाँ पे मैन्युफैक्चर का फोकस किस पे होता है कि वो ऐसा प्रोडक्ट बनाए जिसको रीयूज किया जा सके और लाइफ साइकिल जो है प्रोडक्ट का उसको एक्सटेंड किया जा सके, यानी कि ड्यूरेबल प्रोडक्ट यहाँ पे जो है बनाया जा सके। ऐसा प्रोडक्ट बनाए कि जो जल्दी से खराब ही ना हो, कई सालों तक चले। तो इससे क्या होगा कि जब प्रोडक्ट ड्यूरेबल होगा तो वेस्टेज कम होंगे, प्रोडक्ट ड्यूरेबल होगा तो काफी टाइम तक हम यूज करेंगे तो वेस्टेज क्या होगा, कम होगा। क्लियर। अब एग्जांपल के तौर पे समझिए जो इलेक्ट्रिकल डिवाइसेज होते हैं उनको कुछ इस तरीके से डिजाइन किया जाता है कि उनको रिपेयर करना आसान होता है, यानी कि आप एक बार स्विच बोर्ड लगवा लेते हैं तो आप बार बार नया स्विच बोर्ड नहीं लगवाते, बल्कि उसी को क्या करते हैं, रिपेयर करवाते रहते हैं। क्लियर। इसी तरीके से दूसरा एग्जाम्पल है प्लास्टिक का। आप देखेंगे तो प्लास्टिक के चेयर हो गया, फिर प्लास्टिक का बोतल हो गया, कोई भी चीज़ हो गया, ये क्या है, ये रीयूज होते रहते हैं, रिसाइकिल होते रहते हैं। आप कोल्ड ड्रिंक के बोतल्स देख लीजिए, कोल्ड ड्रिंक के बोतल में क्या है, आप लिक्विड पी लेते हैं, उसके बाद जो बोतल होता है कांच वाला उसको वो रीयूज करते हैं, रीयूज करके फिर से आपको जो है उसी बोतल में दोबारा से वो आपको जो है मार्केट में उसको रिफिल करके आपको जो है दे देते हैं। तो that is recycle, reuse या फिर रिफर्बिश्ड जो आप कहते हैं। आप वेबसाइट पे अगर मोबाइल फ़ोन लेने जाएँ, लैपटॉप लेने जाएँ, तो वहाँ पे आपको रिफर्बिश्ड मोबाइल या लैपटॉप भी मिलता है जो कि सस्ते में मिल जाता है नए वाले के कंपैरिजन में। तो Circular Economy में चार मेन कॉन्सेप्ट होता है जिस पे Circular Economy डिपेंड करती है। पहला, हाउ वी मैनेज रिसोर्सेज, यानी कि जो रिसोर्सेज हमारे पास अवेलेबल हैं उनको हम कैसे मैनेज करें। हाउ वी मेक प्रोडक्ट, यानी कि प्रोडक्ट को कैसे बनाएँ कि वो ड्यूरेबल प्रोडक्ट बने और उसमें से वेस्टेज कम हो, ठीक है, मिनिमम से मिनिमम नेचुरल रिसोर्सेज का यूज किया जा सके। How we use product, product को किस तरीके से यूज करें कि वेस्टेज कम हो। And what we do with the material afterward, यानी कि जब प्रोडक्ट यूज हो जाता है उसको कंज्यूम कर लेते हैं, जो वेस्ट बचता है उसको किस तरीके से हम हैंडल करें। इन चार चीज़ों पे जो है Circular Economy डिपेंड करती है। अब हम नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस कर लें, difference between linear and circular economy. तो अभी तक आप समझ ही गए होंगे कि लीनियर और Circular Economy के बीच में क्या डिफरेंस है। तो सबसे पहला पॉइंट है that is follows linear economy follows the take make dispose scheme, यानी कि लीनियर Economy में क्या है, टेक यानी कि रॉ मटेरियल लिया, प्रोडक्ट बनाया और उसके बाद डिस्पोज कर दिया। लेकिन Circular Economy में क्या होता है कि प्रोडक्ट बनाने के बाद जब वेस्ट आता है तो उसको हम रीयूज करते हैं, रिसाइकिल करने की कोशिश करते हैं। तो that is Circular Economy. Next है linear economy exhaust raw material energy. तो लीनियर Economy में क्या होता है कि जो रॉ मटेरियल होता है या फिर एनर्जी होता है वो एग्जॉस्ट हो जाता है, क्योंकि हम उसको रिसाइकिल या रीयूज कर ही नहीं रहे, तो एग्जॉस्ट यानी खत्म हो जाएगा। लेकिन Circular Economy में क्या होता है, यहाँ पे रिसोर्सेज जो एग्जॉस्टिंग रिसोर्सेज होता है उसका मिनिमम जो है प्रोडक्शन में यूज करने की कोशिश की जाती है। जैसे कि कोल और इलेक्ट्रिसिटी हो गया, तो कोल और पेट्रोल डीजल का यूज करके नहीं बल्कि आप सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी और एयर एनर्जी का यूज कर सकते हैं, ठीक है। वहीं पे ओल्ड और यूज्ड प्रोडक्ट को जो है यहाँ पे रीयूज किया जा सक-, किया जाता है Circular Economy में, तो इससे क्या होता है कि वेस्टेज कम होगा। क्लियर। नेक्स्ट है लीनियर Economy में वेस्टेज ज़्यादा होता है, Circular Economy में क्या होगा, वेस्टेज कम होगा। बट ऑब्वियस होता है कि जब रीयूज करो, रिसाइकिल कर रहे हो तो Circular Economy में वेस्टेज कम होगा और लीनियर Economy में वेस्टेज ज़्यादा होता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे आप रीयूज या रिसाइकिल कर ही नहीं रहे हैं। वहीं पे लीनियर Economy में जो प्रोडक्ट की लाइफ है वो एक्सटेंड नहीं होती है। बट ऑब्वियस बात है कि जब आपने एक बार प्रोडक्ट को यूज़ किया उसके बाद फेंक देते हो तो प्रोडक्ट की लाइफ इससे एक्सटेंड कम हुई। लेकिन Circular Economy में प्रोडक्ट की लाइफ एक्सटेंड होती है, क्यों? क्योंकि जब एक बार वेस्ट हो गया तो उसके बाद आप उसको कुछ इनोवेटिव तरीके से उसको रीयूज कर रहे हो, रिसाइकिल कर रहे हो, तो वहाँ पे उसकी लाइफ क्या है, उसकी लाइफ एक्सटेंड होती है। आप उसको रिपेयर कर रहे हो तो लाइफ क्या होगी, एक्सटेंड होगी। भाई लैपटॉप है उसमें से स्क्रीन खराब हो गई तो स्क्रीन को आपने रिपेयर कर लिया तो लाइफ की जो लैपटॉप की लाइफ है वो क्या होगी, फिर से एक्सटेंड हो गई। क्लियर। वहीं पे अगर आपने रिपेयर नहीं किया होता तो प्रोडक्ट आप फेंक देते तो उसकी लाइफ वहीं खत्म हो जाती। वहीं पे नेक्स्ट डिफरेंस है that is product are used one time only. तो लीनियर Economy में क्या होता है कि जो प्रोडक्ट है वो एक ही बार यूज करते हैं नॉर्मली वो लोग। वहीं पे Circular Economy में क्या होता है कि product are reused as much as possible, यानी कि प्रोडक्ट को हम रीयूज करते रहते हैं, रिसाइकिल करते रहते हैं जब तक कि पॉसिबल हो सके तब तक। तो ये डिफरेंस है, मेजर डिफरेंसेस हैं लीनियर एंड Circular Economy में।
अब बात कर लें कि रोल क्या है Circular Economy का सस्टेनेबल बिजनेस और इनोवेशन में। तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि वेस्ट को क्या हो रहा है यहाँ पे मिनिमाइज किया जा रहा है। भाई आप रीयूज़ कर रहे हो, रिसाइकिल कर रहे हो, रिफर्बिश कर रहे हो, तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि आप वेस्टेज को मिनिमाइज कर रहे हो, यानी कि नेचुरल रिसोर्सेज के कंजम्पशन को कम कर रहे हो। यहाँ पे प्रोडक्ट को रीयूज़ किया जा रहा है और रिसाइकिल किया जा रहा है, और इसकी वजह से क्या हो रहा है, प्रोडक्ट की लाइफ क्या हो रही है, बढ़ रही है, प्रोडक्ट की लाइफ बढ़ रही है। जहाँ पे हम कोई प्रोडक्ट एक ही साल तक यूज़ कर रहे थे, अब उसको हम जो है कई सालों तक यूज़ कर सकते हैं। डिजाइनिंग आउट द वेस्ट, यहाँ पे क्या हो रहा है, जैसे कि आपने देखा होगा बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट, यहाँ पे क्या हो रहा है कि वेस्ट में से हम इनोवेशन कर रहे हैं और नया नया प्रोडक्ट जो है लॉन्च कर रहे हैं। आप देख रहे होंगे कि रोड बनाने में पहले कंक्रीट वगैरह यूज़ करता था, अब जो प्लास्टिक जो प्लास्टिक बैग्स होते हैं उनको लोग फेंक देते हैं, उसका यूज़ करके रोड्स का कंस्ट्रक्शन किया जा रहा है। तो that is the designing out the waste. Greener product process and services, तो अब इससे क्या हो रहा है कि जब Circular Economy में फोकस किया जा रहा है, चीज़ों को रीयूज़ किया जा रहा है, रिसाइकिल किया जा रहा है, तो हमारा जो प्रोडक्शन प्रोसेस है, जो सर्विसेज है वो भी ग्रीनर हो रहा है, यानी कि इकोनॉमिक फ्रेंडली हो रहा है, कॉस्ट रिड्यूस हो रहा है। बट ऑब्वियसली जब रीयूज़ करेंगे, आप सपोज करें कि आप ही हैं, आप बीइंग अ कस्टमर एक लैपटॉप आपने तीस हज़ार में परचेज किया, खराब हो गया, तो अब अगर आप उसको रीयूज़ नहीं करेंगे, रिपेयर नहीं करेंगे, तो तीस हज़ार दोबारा देना पड़ेगा। वहीं पे अगर आप रीयूज या रिपेयर कर लेंगे तो आपको खाली पाँच हज़ार या दस हज़ार में आपका काम हो सकता है, ठीक है। तो यही चीज़ क्या हो गया कि इसी तरीके से प्रोडक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से समझे तो वहाँ पे भी क्या है, कॉस्ट जो होता है वो कम हो जाता है, और जब कॉस्ट कम हो जाएगी तो रेवेन्यू और प्रॉफिट भी क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो ये कुछ रोल है Circular Economy का सस्टेनेबल बिजनेस और इनोवेशन में। Behavioral Economics, सपोज करिए कि आपको जो है आप आइसक्रीम पार्लर पे जाते हो और वहाँ पे आपको दस रुपये में एक आइसक्रीम कैंडी मिलती है, वहीं पे बीस रुपये में आपको ऑफर किया जाता है कि तीन आइसक्रीम कैंडी आप ले सकते हैं। लेकिन आप क्या करते हो कि आप बीस रुपये में तीन आइसक्रीम कैंडी न लेकर आप दस रुपये का एक आइसक्रीम कैंडी लेते हो। लेकिन अगर रेशनली देखा जाए, यानी कि अगर आप जो है इकोनॉमिकली देखें तो आपको बीस रुपये में तीन आइसक्रीम लेना चाहिए था, वहाँ पर फ़ायदा था, लेकिन फिर भी आपने क्या किया, आप दस रुपये में एक आइसक्रीम लेते हो। या फिर दूसरा एग्जाम्पल समझिए कि सपोज करिए कि आप मूवी हॉल में टिकट बुक करते हैं, तो वहाँ पर क्या था कि जो सबसे आगे की सीट्स होती हैं उनकी प्राइस हंड्रेड रुपीज़ थी, जो उससे पीछे की सीट्स थी जो मिड मिड में होती हैं वो टू हंड्रेड थी, और जो सबसे पीछे थी वो थ्री हंड्रेड की प्राइसेस की थी। तो आप क्या करते थे अभी तक कि आप मिड की सीट्स परचेज करते थे टू हंड्रेड रुपये में, ठीक है। लेकिन अब जो है प्राइस में चेंज हुआ, अब जो है मिड की सीट्स की वैल्यू क्या हो गई, वन हंड्रेड रुपीज़ हो गई, और जो पीछे वाली सीट्स हैं उनकी प्राइस जो है टू हंड्रेड रुपीज़ हो गई। तो अब आप क्या करोगे, आपको रेशनली क्या करना चाहिए था कि जो मिड की सीट्स है उसको परचेज करते हो, सौ रुपये आपका बच जाता, पहले दो सौ में लेते थे, अब सौ में मिल रहा है, तो आप जो है सौ दे के सौ बचा लेते। लेकिन अब आप क्या करते हो कि आप पीछे वाली सीट से परचेज कर लेते हो, यानी कि दो सौ रुपये का जो पहले मिड में परचेज करते थे प्राइस उसकी कम हुई, लेकिन आपने उसकी वहाँ पे आपने अपना पैसा बचाया नहीं, बल्कि दो सौ रुपये आपने पीछे वाली सीट में लगा दिया। तो आपने इस तरीके का इरेशनल बिहेवियर क्यों शो किया, इसी की स्टडी को क्या कहा गया, Behavioral Economics. तो combine elements of economic and psychology to understand how and why people behave the way they do in the real world. भाई इकोनॉमिकली और रेशनली अगर हम देखें तो आपका वहाँ पे सौ रुपये बच रहा था, तो आप सौ रुपये देकर मिड में सीट्स आप ले सकते थे, जैसा कि आप पहले ले रहे थे दो सौ रुपये देके। लेकिन आप क्या हुआ कि वहाँ की प्राइस घटी तो आपने क्या किया, उसके पीछे वाली सीट ले ली दो सौ रुपये देकर, आपने वहाँ पर अपना पैसा नहीं बचाया। तो ऐसा क्यों किया, ये इरेशनल बिहेवियर आपने क्यों किया, इकोनॉमिक एक्टिविटी परफॉर्म क्यों की, उसी की स्टडी को क्या कहा गया, Behavioral Economics. तो uses an understanding of human psychology to account for why the people deviate from rational action when they make decisions. यानी कि जो पीपल्स होते हैं वो रेशनल एक्शन से क्यों डेविएट हो जाते हैं, बदल जाते हैं, क्यों रेशनल एक्शन नहीं लेते हैं जब भी वो डिसीजन मेकिंग कर रहे होते हैं, तो उसी की स्टडी को कहा गया Behavioral Economics कहा गया। तो examine the psychology behind economic decision making and economic activity, यानी कि जो भी इंडिविजुअल्स होते हैं, इंस्टीट्यूशंस होते हैं, वो किस तरीके से इकोनॉमिकली डिसीजन मेकिंग लेते हैं और किस तरीके से इकोनॉमिक एक्टिविटी को परफॉर्म करते हैं, उसकी पीछे क्या साइकोलॉजी है, उसको समझने के लिए ही Behavioral Economics जो है हम पढ़ते हैं। क्लियर। तो यहाँ पे डिफरेंट वेरियस फील्ड से जो है फाइंडिंग्स का यूज़ किया जाता है to understand economic behaviour of people, यानी कि क्या इकोनॉमिक बिहेवियर हो सकता है पीपल का, उसको समझने के लिए अलग अलग फील्ड्स का यूज़ किया जाता है। तो use to make decisions, use to know to what extent the human behaviour is rational. तो यहाँ पे दो चीज़ें फिर फोकस की जाती हैं कि Behavioral Economics से आप ये समझ सकते हो कि आ, आ, जो कंपनीज है, जो ऑर्गेनाइजेशन है, उनको किस तरीके से अपने प्रोडक्ट को ऑफर करना चाहिए, कैसे डिसीजंस लेना चाहिए जिससे कि कस्टमर ज़्यादा से ज़्यादा उनका प्रोडक्ट परचेज करे। और वहीं पे इसका यूज़ होता है ये समझने के लिए कि जो ह्यूमन बिहेवियर है वो किस हद तक रेशनल है, यानी कि जो कस्टमर है, जो पीपल्स हैं, वो किस हद तक रेशनल डिसीजन मेकिंग करते हैं या फिर इरेशनल डिसीजन मेकिंग करते हैं। क्लियर। Behavioral Economics में दो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होते हैं, Nudging and Choice Architecture. तो दोनों को ही हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। देखिए सबसे पहले आता है नजिंग। नजिंग में क्या होता है, आपने देखा होगा कि जब भी आप कोई प्रोडक्ट परचेज करते हैं शोरूम में जाकर, तो जब आप वहाँ से निकलने लगते हैं, कैश काउंटर आप आते हैं, वहाँ पेमेंट करते हैं, तो वहाँ पे चॉकलेट्स रख दिए जाते हैं, कैंडीज रख दिए जाते हैं, या फिर वो सारे फास्ट फूड आइटम रख दिए जाते हैं जो नॉर्मली लोग खाते पीते रहते हैं। तो ये क्यों रखा जाता है? ये इसलिए रखा जाता है ताकि आपका जो बाइंग बिहेवियर है वो क्या हो, चेंज हो, आपको इन्फ्लुएंस किया जाता है कि आप उसको परचेज कर लें। दो रुपये चेंज नहीं है तो भैया ठीक है दो रुपये का कैंडी दे दीजिए। तो ये क्या है, यहाँ पे आपके डिसीजन मेकिंग को इन्फ्लुएंस किया गया। इसी तरीके से आप देखते होंगे बहुत सारे ऑफर्स आते रहते हैं न्यूज़पेपर्स में, या फिर आप कहीं रेस्टोरेंट पे जाते हैं तो वहाँ पे लगा होता है would you like to extra large fries with that, यानी कि अगर आप बर्गर ले रहे हो तो बर्गर के साथ आप क्या एक्स्ट्रा लार्ज फ्राइज जो है लेना चाहेंगे। या फिर आप देखते होंगे एडवर्टीजमेंट कि बाई ए लार्ज मील, यानी कि अगर आप ज़्यादा बड़ा वाला मील परचेज करेंगे तो वहाँ पे आपको बाईस रुपये बचेंगे, प्लस आपको जो है फ्री बीस रुपये का जो है आपको आइसक्रीम भी फ्री मिल जाएगा। तो ये क्या है, ये आपके डिसीजन मेकिंग को चेंज करता है। आप गए थे सिर्फ बर्गर खाने, लेकिन आप वहाँ पे देखते हो कि अरे फ्राइज भी है और कोल्ड ड्रिंक भी है, उसमें बाईस रुपये बच भी रहा है, तो आप क्या करते हो उसको जाके परचेज कर लेते हो। ये क्या है, यही नजिंग कहलाता है। क्लियर। तो नजिंग क्या है, nudging is a way to manipulate people's choice to lead them to make specific decision, यानी कि यहाँ पे आपको इन्फ्लुएंस किया जाता है कि आप जो बर्गर सिर्फ लेना चाहते थे, लेकिन आप बर्गर की जगह आप कोल्ड ड्रिंक और उसके साथ फ्राइज भी परचेज कर ले रहे हो। तो factors which encourage consumers to change behaviour through small suggestion, तो उसी को क्या कहते हैं, Nudging कहते हैं। यहाँ पे स्मॉल सजेशन दिया कि आप जो है बाईस रुपये बचा सकते हो, लेकिन जब आप कोल्ड ड्रिंक और फ्राइज भी ले लोगे तो आपने उसको परचेज कर लिया। तो यही सजेशन जो आप देते हो इसी को क्या कहते हैं, Nudging कहते हैं। और ये कोएर्सिव नहीं होता, यानी कि डरा धमका के नहीं किए जाते हैं, आपको सजेशन देके और भी पॉजिटिवली सजेशन देके आपको जो है आपका बिहेवियर चेंज किया जाता है। तो ये कॉन्सेप्ट जो है Richard Thaler and Cass Sunstein ने दिया था 2008 में अपनी बुक में nudge improving decisions about health wealth and happiness. यानी कि यहाँ पे आपको इस तरीके से सजेशन दिया जाता है कि आपका जो है हेल्थ ही, मतलब कि हेल्थ भी अच्छा रहे, वेल्थ भी बचे और हैप्पीनेस भी आपको मिले। तो इस को पॉइंट में रख के जो है आपको सजेशंस दिए जाते हैं। अब वहाँ पे क्या था कि आपका वेल्थ बचा, पैसा बचा कि बाईस रुपये आपका सेव हो जाएगा। या फिर आप जब सब्जी उब्जी लेने जाते होंगे मार्केट में तो वहाँ पे फ्रूट्स को आगे रख दिया जाता है, क्यों? ताकि आप उसको देखें और आपको जो है मन करे कि हाँ आप इस फ्रूट्स को परचेज कर लें। क्यों? क्योंकि वो हेल्दी होते हैं। तो ये चीज़ है हैप्पीनेस, आप कुछ परचेज करेंगे तो आपको हैप्पीनेस मिलेगा। तो इस तरीके से सजेशन जब दिए जाते हैं और आपके बिहेवियर में चेंज लाया जाता है इकोनॉमिक बिहेवियर में, तो उसी को हम क्या कहते हैं, Nudging कहते हैं। क्लियर। अब अगला आता है Nudging। अब ये जो Nudging है कैसे होगा, ऑफर्स देके। जो Nudging होता है इसके लिए चॉइस आर्किटेक्चर की जरूरत होती है। सजेशन देने के लिए, मतलब कि आप सजेशन दोगे तो किस तरीके का सजेशन दोगे, कैसे सजेशन दोगे कि जिससे वो अपना इकोनॉमिक डिसीजन मेकिंग जो है वो चेंज करे, इन्फ्लुएंस हो पीपल्स का, इंडिविजुअल का, इंस्टीट्यूशन का। तो उसी को चॉइस आर्किटेक्चर, यानी कि किस तरीके से डिजाइन करना है अपने ऑफर्स को। आप यहाँ फिगर में देख रहे होंगे, एक हो गया हाई कैलोरी चॉइस और दूसरा हो गया लोअर कैलोरी चॉइस। यहाँ पे आपको दोनों ही चॉइस मिल रहा है। तो पहले में क्या है, स्ट्रॉबेरी मिल्क शेक है, लार्ज फ्राइज है और बिग मैक है, ठीक है। तो टोटल तेरह सौ आठ का है वहाँ पे। वहीं पे दूसरा चॉइस है मीडियम फ्राइज है, बर्गर है और लार्ज डाइट है, तो वहाँ पे सेवन एटी फोर का है। तो यहाँ पे आपको देखिए माइनस फाइव टू ट्वेंटी फोर का जो है आपको डिफरेंस दोनों में मिलेगा। तो अब ये आपके ऊपर है कि आप कौन सा लेना चाहते हैं। तो चॉइस आर्किटेक्चर ये ऑफर दिया जा रहा है किसको, कस्टमर्स को, चॉइसेस के बारे में। इसी तरीके से जैसे अभी अपने पिछला देखा कि बाई ए लार्ज मील, तो यहाँ पे क्या है, आप सिर्फ बर्गर लेते या फिर फ्राइज लेते या फिर कोल्ड ड्रिंक लेते तो आपको अलग अलग प्राइस देना पड़ता और वो कॉस्टली पड़ता। लेकिन अगर आप तीनों कंबाइन करके लोगे तो बाईस रुपये आपका बचेगा, प्लस आपको जो है बीस रुपये का फ्री जो है आइसक्रीम भी मिल जाएगा। तो that is called choice architecture, यानी कि किस तरीके से आप ऑर्गेनाइज करते हो जिससे कि पीपल्स का जो डिसीजन मेकिंग होता है वो चेंज होता है। How context is organised in which people make decisions. People को जो है बर्गर लेना था या कोल्ड ड्रिंक लेना था, लेकिन आपने अपने चॉइस आर्किटेक्चर इस तरीके से किया, इस तरीके से कॉन्टेस्ट को ऑर्गेनाइज किया कि वहाँ पे उसका डिसीजन मेकिंग चेंज हुआ और उसने जो है मील जो है मील पैक वो परचेज कर लेता है। तो the design of different ways in which choices can be presented. Choices क्या थी, कोल्ड ड्रिंक, बर्गर, जो है फ्राइज, तो ये चॉइसेस थी। लेकिन चॉइसेस को इस तरीके से डिजाइन किया गया, इस तरीके से प्रेजेंट किया गया जिससे कि डिसीजन मेकर्स का जो डिसीजन मेकिंग है उस पर इम्पैक्ट पड़ा, ठीक है। तो यही चीज़ लिखी है, the design of different ways in which choices can be presented to decision maker and the impact of that presentation on decision making. तो यही चीज़ क्या है, चॉइस आर्किटेक्चर है। The theory of consumer choice is influenced by the way goods are presented, यानी कि जो गुड्स हैं उनको किस तरीके से आप प्रेजेंट करते हो उसके बेसिस पे जो है कंज्यूमर का चॉइस क्या है वो डिफर करता है, चेंज करता है। आप पॉपकॉर्न लेने जाते होंगे मूवी हॉल में जब जाते हैं तो पॉपकॉर्न, तो वहाँ पे पॉपकॉर्न छोटा भी मिलता है बड़ा भी मिलता है। आप जब प्राइसेस को डिफरेंस देखते हो तो आपको कहते हो कि बड़ा वाला लेते हैं वो फ़ायदेमंद है। तो इस तरीके से जो है वहाँ पे आपको जो है कंपेरिजन जो है एक प्रोवाइड किया जाता है और कंपेरिजन करके फिर आपका डिसीजन मेकिंग को इन्फ्लुएंस किया जाता है। क्लियर। तो चॉइस आर्किटेक्चर में देखा जाए तो following can influence consumer choice. तीन चीज़ें जो होती हैं वो कंज्यूमर की चॉइस को इन्फ्लुएंस कर सकती हैं। पहला, the number of choice presented, यानी कि उनको क्या चॉइसेस दी गई हैं। दूसरा, the manner in which attributes are described, यानी कि उसके एट्रीब्यूट्स किस तरीके से डिस्क्राइब किए गए हैं। भाई आपने एक जगह दिखा दिया कि 524 कैलोरी मिल रहा है, दूसरी जगह दिखा आपने 324 कैलोरी का आपको मिल रहा है, लेकिन उसकी एट्रीब्यूट्स यहाँ पे आपने बताया कि कोल्ड ड्रिंक में इतने कैलोरी, बर्गर में इतनी कैलोरी, टोटल इतना प्राइस, और वहाँ पे अगर दूसरा प्रोडक्ट लोगे, दूसरा चॉइस लोगे तो वहाँ पे उतनी कैलोरी मिलेगी और उतना प्राइस होगा। तो इस तरीके से आप एट्रीब्यूट को भी डिस्क्राइब कर रहे हो। And then the presence of a default, यानी कि आप डिफॉल्ट को भी दिखा रहे हो, यानी कि आप वहाँ ये भी दिखाओगे कि अगर सिर्फ बर्गर लेते हो तो सौ रुपये पड़ेगा, लेकिन बर्गर के साथ कोल्ड ड्रिंक लेते हो और जो है फ्राइज लेते हो तो आपको एक सौ बीस रुपये पड़ेगा। तो इस तरीके से जो है आप डिफॉल्ट के साथ उसको कंपेरिजन करने का मौका भी देते हो, तभी तो कंपेयर करेगा और फिर जो है डिसीजन मेकिंग लेगा। तो ये चीज़ें जो है उसकी क्या है, चॉइस आर्किटेक्चर में कंज्यूमर की चॉइस को इन्फ्लुएंस करती हैं, इफेक्ट डालती हैं। क्लियर। तो ये जो चॉइस आर्किटेक्चर का कॉन्सेप्ट था ये भी जो है किसने दिया था, Richard Thaler and Cass Sunstein ने 2008 की book nudge improving decision about health wealth and happiness, उसी बुक में जो है इसके बारे में भी बताया गया था। और फोकस किस पे था, aims to nudge individual toward choices that are in their best interest without limiting choice, यानी कि उनको इस तरीके से सजेशन देना डिफरेंट चॉइसेस के बारे में जिससे कि वो उनको चॉइसेस जो है मिले और उनकी बेनिफिट के लिए मिले, चाहे वो हेल्थ से रिलेटेड हो, चाहे वो वेल्थ से रिलेटेड हो, या फिर चाहे उनकी हैप्पीनेस से रिलेटेड हो, यानी कि उनको कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा मिल रहा होगा। तो इस तरीके का सजेशन देना, डिफरेंशिएट चॉइसेस उनको जो है अवेलेबल कराना, तो उसी को क्या कहा गया, चॉइस आर्किटेक्चर कहा गया। Wish you all the best, keep watching.